हेलो एवरीवन, आप सबका Rubical Acedamy में वेलकम है। लास्ट वीडियोस में मैंने वायरस टॉपिक को कंप्लीट किया हुआ है और आज जो हमारा वीडियो है वो Bacteria पे बेस्ड है। तो आज हम जितने भी MCQ सॉल्व करेंगे वो सब Bacteria पे होंगे और ये एक theory विद MCQ है। तो हम यहाँ पर MCQs तो सॉल्व करेंगे ही, लेकिन साथ-साथ में हम Bacteria की theory भी कंप्लीट करते हुए चलेंगे। तो चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। तो यहाँ पर हम पहले क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले हम एक बार Bacteria का पूरा स्ट्रक्चर देख लेते हैं कि Bacteria में कौन-कौन सी चीज़ें पाई जाती हैं। तो अगर हम एक Bacteria को पूरा कंप्लीट फॉर्म में देखें, पहले हम आपको Bacteria के बारे में कुछ बेसिक नॉलेज बताते हुए चलते हैं। तो जो Bacteria है ये एक जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन जो आर एस विटेकर के थ्रू दिया गया है, तो उसमें पहला है मोनेरा, मोनेरा किंगडम। तो Bacteria को मोनेरा में रखा गया है और मोनेरा में सभी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं, एक कोशिकीय ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं और Bacteria जो है वो भी एक एक कोशिकीय ऑर्गेनिज्म है। तो Bacteria को मोनेरा में रखा गया है। और मोनेरन की हम बात करें तो मोनेरा को दो चीज़ों में डिवाइड किया गया है, दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला है, यहीं पर हम लिखते हैं, पहला है आर्की Bacteria और दूसरा है you Bacteria. तो मोनेरा को आर एस विटेकर ने दो चीज़ों में डिवाइड किया है, आर्की Bacteria और you Bacteria. हम Bacteria कह सकते हैं कि Bacteria को दो भागों में रखा गया है, archaebacteria and eubacteria. Archaebacteria को प्रिमिटिव Bacteria भी बोला जाता है और प्रिमिटिव इन्हें इसलिए बोला जाता है कि हमारे पृथ्वी पर सबसे पहले आने वाले जो जीव थे वो आर्की Bacteria ही थे, इसलिए इन्हें प्रिमिटिव Bacteria भी बोला जाता है, प्रिमिटिव जीव बोला जाता है। उसके बाद you Bacteria आते हैं और you Bacteria को ट्रू Bacteria बोला जाता है, ट्रू Bacteria बोला जाता है। Why they call true bacteria? क्योंकि इनमें एक ट्रू न्यूक्लियस पाया जाता है। और अगर हम Bacteria की बात करें तो टाइम टू टाइम Bacteria जो है वो इवॉल्व होते गए, इनमें चेंजेस होते गए। जैसे पहले सबसे पहले आने वाला Bacteria आर्की Bacteria था, फिर उनमें ढेर सारे चेंजेस हुए तो वो ट्रू Bacteria हो गए। और आर्की Bacteria जो था ये अपने सेल वॉल के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है you Bacteria से। इसका जो सेल वॉल है आर्की Bacteria का, ये हर एक इन्वायरमेंट में रहने लायक है। इन्हें कॉस्मोपॉलिटन बोला जाता है कि ये हर एक टेम्परेचर में सर्वाइव कर सकते हैं, हर एक इन्वायरमेंट में रह सकते हैं। और इनके हैबिटेट के ही बेसिस पर इन्हें तीन बेसिस में रखा गया, तीन भागों में बांटा गया है कि एक तो ये हेलोफाइल्स होते हैं, एच फॉर हेलोफाइल्स होते हैं, फिर ये थर्मोएसिडोफाइल्स होते हैं और फिर ये मिथेनोजेंस होते हैं। आर्की Bacteria हैबिटेट के बेसिस में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण रखते हैं क्योंकि ये हर एक इन्वायरमेंट में, हर एक टेम्परेचर में रह सकते हैं। ठीक है, तो पहले इन्हें हेलोफाइल्स, हेलो मतलब सॉल्ट होता है और फाइल्स मतलब क्या होता है, लवर होता है, लवर मतलब कि सॉल्ट को लव करने वाले, ये सॉल्ट वाले वाटर में रहते हैं जिसमें हैवी सॉल्ट होता है। जैसे आप सबने डेड सी नाम सुना होगा, डेड सी मतलब अगर उसमें हम लोग जाएं तो हम लोग की डेथ हो सकती है, लेकिन ये ऐसे bacteria हैं कि ये डेड सी में भी, डेड सी में भी सर्वाइव कर सकते हैं। तो ये सॉल्ट लवर होते हैं कि ऐसा वाटर जिसमें ढेर सारा सॉल्ट है, काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन उसमें ये bacteria सर्वाइव कर सकती है। थर्मोएसिडोफाइल्स की बात करें तो ये जो है ये 80 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे भी रह सकते हैं। थर्मो मतलब हीट, तो 80 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे भी ये सर्वाइव कर सकते हैं। और अगर हम मिथेनोजेंस की बात करें, मिथेनोजेंस ऐसे bacteria जो कि जो कैटल्स होते हैं, काउस हो गया, बफेलो हो गया, मतलब कि जो रूमिनेंट्स हैं, रूमिनेंट्स के ये गट में पाए जाते हैं, ओके। और ये जो मिथेनोजेंस bacteria हैं ये मीथेन गैस का फॉर्मेशन करते हैं, मिथेनोजेंस फॉर्म मीथेन गैस। तो मिथेनोजेंस bacteria कैटल के गट में क्या कर रहे हैं, जो उनमें कार्बोहाइड्रेट्स है उसे ये ब्रेकडाउन कर रहे हैं और ब्रेकडाउन प्रोसेस के बाद मीथेन गैस का वहाँ पर फॉर्मेशन होता है, मीथेन गैस रिलीज होती है। तो इसीलिए इन्हें मीथेन गैस के फॉर्मेशन के लिए भी जाना जाता है, ये वही काम ही करते हैं, ठीक। तो एक तो हो गया हेलोफाइल्स मतलब कि सॉल्ट वाले वाटर में रह रहे हैं, ऐसा कंडीशन है। दूसरा क्या है कि थर्मोएसिडोफाइल्स मतलब 80 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर से अधिक पर भी ये सर्वाइव कर ले रहे हैं। फिर उसके बाद है मिथेनोजेंस, मिथेनोजेंस मतलब कि मीथेन गैस का फॉर्मेशन कर रहे हैं और ये जो रूमिनेंट है उनके गट में रहते हैं। और बता दें कि मिथेनोजेंस होते हैं ये एनारोबिक bacteria होते हैं, एनारोबिक bacteria होते हैं क्योंकि ये उनके गट में रह रहे हैं, इन्हें ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं है। तो ये याद रखने वाली बात है कि मिथेनोजेंस जो है ये एनारोबिक bacteria होते हैं। और you bacteria की हम बात करें तो इनका जो सेल वॉल होता है काफ़ी रिजिड होता है और पेप्टाइडोग्लाइकन का बना होता है, पेप्टाइडोग्लाइकन का इनका सेल वॉल बना होता है। अब हम आगे बढ़ते हैं, सारी चीज़ों को बारी बारी से देखते हैं एक बार। पहले हम इन सबको इरेज कर दें। अब एक बार स्ट्रक्चर को अच्छे से देख लीजिए। तो हमने बताया कि मोनेरा, मोनेरा में दो चीज़ों को रखा, bacteria को दो भागों में रखा गया, archaebacteria, eubacteria. Archaebacteria सबसे पुराने वाले bacteria, you bacteria जो मतलब बाद में इवॉल्व हुए थोड़े, उन्हें you bacteria बोल दिया गया। और bacteria जो होते हैं उन ये यूनिसेलुलर होते हैं, इनमें न्यूक्लियस होता है ये नहीं होता है। न्यूक्लियस का हिंदी में बोलते हैं कि न्यूक्लियस का अभाव होता है, इनमें इंसिपिएंट न्यूक्लियस पाया जाता है। और इनमें कोई सेल ऑर्गेनेल नहीं होते हैं एक्सेप्टिंग राइबोसोम्स, इनमें बस राइबोसोम्स पाए जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाला कि इनमें राइबोसोम्स पाया जाता है। और जो राइबोसोम्स होता है bacteria में वो सेवेंटी एस राइबोसोम होता है, सेवेंटी एस राइबोसोम होता है। और ये सेवेंटी एस राइबोसोम जो है ये दो सब यूनिट में होता है, एक तो फिफ्टी एस होता है और दूसरा थर्टी एस होता है, ठीक है। हम इसे एटी एस नहीं मान लेंगे, फिफ्टी एस और थर्टी एस के दो सब यूनिट में होता है। इनके राइबोसोम जो हैं वो सेवेंटी एस राइबोसोम पाया जाता है bacteria में। और हम बात करें यहाँ पे इन ये सब साइटोप्लाज्म है, ये वाला पार्ट सब जो छोटे छोटे हैं साइटोप्लाज्म है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये इनका प्लाज्मा मेम्ब्रेन आप देख ही रहे हैं। सेल वॉल हो गया। Bacteria में सेल मेम्ब्रेन नहीं होता है, ये हमें ध्यान में रखना है। Bacteria में सेल मेम्ब्रेन नहीं होता है, इनमें सेल वॉल होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है। ये फॉर्म जो है, ये ऐसे ऐसे ये सब यहाँ पे जो है ये कैप्सूल्स हैं, आप देख सकते हैं। यहाँ पर nuclear area containing DNA nucleoid, ये देख रहे हैं, इनमें सर्कुलर जेनेटिक मटेरियल पाया जाता है, इनमें सर्कुलर डीएनए पाया जाता है, लेकिन ये किस तरीके से पूरा ऐसे आप देख सकते हैं बना हुआ एक सर्कुलर डीएनए है, लेकिन ये इतना इस तरीके से भरा हुआ है, चारों तरफ बिखरा हुआ है, ज़्यादा एरिया कंटेन किया है। ठीक, ये प्लाज्मिड है। प्लाज्मिड भी इनमें एक जेनेटिक मटेरियल है, लेकिन ये एक ऐसा जेनेटिक मटेरियल है कि अगर हम Bacteria के सेल से जेनेटिक मटेरियल को हटा दें, इस प्लाज्मिड को हटा दें, तो Bacteria को कोई भी हार्म नहीं होगा, Bacteria पहले जैसा ही रहेगा। ये इनके लिए एक स्टार मार्क की तरह होता है कि ये जब चाहें तो इसका यूज कर सकते हैं, काफ़ी प्रॉफिट मिलता है इन्हें इससे, इनका इस एक अलग फ़ायदा है प्लाज्मिड से। तो प्लाज्मिड निकाल देने से Bacteria को कोई हार्म नहीं होने वाला है। और अगर हम फ्लैजला की बात करें तो फ्लैजला जो है ये इनके लोकोमोशन में हेल्प करता है, ये दोनों फ्लैजला है। प्लाज्मिड क्या, ध्यान से आप लोग सुन लीजिएगा, क्वेश्चंस बहुत आते हैं प्लाज्मिड, प्लाज्मिड से। प्लाज्मिड एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल मटेरियल है, याद में रखना। मीजोसोम क्या है, मीजोसोम हेल्प करता है इन्हें रेस्पिरेशन में। हम यूकैरियोट में क्या होता है, जितने भी यूकैरियोटिक होते हैं कि इनके यूकैरियोट सेल में माइटोकॉन्ड्रिया रेस्पिरेशन में हेल्प करता है, लेकिन Bacteria के रेस्पिरेशन में ये मीजोसोम हेल्प करता है। मीजोसोम क्या है, Bacteria के रेस्पिरेशन में हेल्प करता है। और मीजोसोम में कुछ ऐसे एंजाइम्स पाए जाते हैं जो कि Bacteria को रेस्पिरेशन के लिए ज़रूरत होती है, तो Bacteria जो है ये इस मीजोसोम से ही उन एंजाइम्स को लेता है, तो ये हमें ध्यान में रखना है मीजोसोम। फिम्ब्री पीली क्या है, पीली जो है ये रिप्रोडक्शन में भी हेल्प करता है, पीली का काम रिप्रोडक्शन में है, ये हमें ध्यान में देना है। ये है इंक्लूजन, ये है इंक्लूजन, ठीक है। अगर हम क्वेश्चंस की बात करें तो आपके मीजोसोम से काफ़ी अच्छा क्वेश्चन बनता है, यहाँ पर प्लाज्मिड से अच्छा क्वेश्चन बनता है, डायरेक्टली पूछ लेता है। राइबोसोम से पता है कि Bacteria में किस टाइप के राइबोसोम पाए जाते हैं। Bacteria में सेवेंटी एस राइबोसोम पाए जाते हैं और ये दो सब यूनिट में होते हैं, फिफ्टी एस और थर्टी एस के सब यूनिट्स में होते हैं। ओके, अब हम आगे की क्वेश्चन वाले स्लाइड पे चलते हैं। हमने सारा Bacteria का जो स्ट्रक्चर है उसका डायग्राम है, हमने इसे अच्छे से समझ लिया है कि कौन-कौन सी चीज़ें इसमें पाई जाती हैं। और अब हम क्वेश्चंस पे आते हैं, हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे।
ओके, क्वेश्चंस पे आते हैं। Question number first, question number first क्या है? In which kingdom bacteria has been kept. Bacteria को किस किंगडम में रखा गया? मैंने अभी आपको बताया कि bacteria को मोनेरा में रखा गया है। ओके, यहाँ पर जो ये है ये गलत है, मिनरल है, गलती से यहाँ पर मोनेरा होगा। तो जो five kingdom classification R S Whittaker ने दिया था, तो पहला जो था वो मोनेरा था और मोनेरा में bacteria को रखा गया है। मोनेरा में सभी एक, एक कोशिकीय जिन्हें बोलते हैं यूनिसेलुलर, उन्हें रखा गया है। Bacteria जो है वो एक यूनिसेलुलर है और bacteria को मोनेरा में रखा गया है। तो in which kingdom bacteria has been kept? Bacteria has been kept in Monera. Okay, so now we will go on the next question. Question number second. Question number second, nucleus is absent in. अभी हमने देखा कि जो bacteria होता है, bacteria में न्यूक्लियस नहीं होता है। Bacteria के सेल में ही ऐसे जेनेटिक मटेरियल, आपको अभी देखा सर्कुलर डीएनए है तो जेनेटिक मटेरियल पड़ा हुआ रहता है ऐसे ऐसे पूरा, अभी आपने जो भी देखा इतने दूर तक ऐसे फैला हुआ था, ठीक। लेकिन इनमें न्यूक्लियस नहीं होता है, न्यूक्लियस का अभाव होता है, कमी होती है। तो यहाँ पर जो अपना आंसर है वो है bacteria. Bacteria क्या है? एक यूनिसेलुलर है। बाकी सब तो यहाँ पर, अ, you, eukaryotic हैं, bacteria मल्टीसेलुलर हैं, bacteria जो है वो यूनिसेलुलर है। ओके, अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री पे चलते हैं। Question number third, question number third, question number third, rod shaped bacteria are. Okay, rod shaped bacteria are called. Rod shaped bacteria को क्या कहा जाता है? अगर हम bacteria के शेप की बात करें तो bacteria का कई डिफरेंट टाइप का शेप होता है। तो जैसे यहाँ पर जो कॉकी है, कॉकी, कॉकी मतलब गोले गोले, कॉकी मतलब ऐसे गोले गोले, ढेर सारे ऐसे गोले गोले bacteria होंगे, ठीक है। कॉकी मतलब गोले गोले। बैसली मतलब रॉड शेप्ड, बैसली मतलब रॉड शेप्ड, ऐसे ऐसे रॉड शेप्ड में होंगे ये सब, रॉड लाइक स्ट्रक्चर होगा। ओके, विब्रियो मतलब comma shaped, comma shaped, comma shaped ऐसे ऐसे हो गया ये, कॉमा शेप्ड ऐसे, ठीक, ये विब्रियो हो गया अपना। अब हम स्पायरेला की बात करें तो ये ऐसे टेढ़े मेढ़े होते हैं ऐसे। ओके, तो कॉकी मतलब गोले शेप वाले स्फेरिकल हो गए, बेसली मतलब रॉड शेप्ड हो गए, विब्रियो मतलब कॉमा शेप्ड हो गए और स्पायरला मतलब ये स्पायरल फॉर्म में टेढ़े मेढ़े वाले स्ट्रक्चर हो गए स्पायरला। तो बोला जा रहा है कि rod shaped bacteria are called, rod shaped को क्या बोला जाता है? रॉड शेप्ड को बैसिली बोला जाता है। ये हमें याद रखना है कि bacteria को अगर हम उसके शेप की बात करें तो उसके शेप के बेसिस पे इसे इन चार पार्ट्स में रखा गया है। कॉकी है, बैसिलस है, विब्रियो है और स्पाइरिला है। ओके, हमें समझ में आ गया होगा। अब हम क्वेश्चन नंबर फोर पे चलते हैं। Question number four, smallest free living organism is, smallest free living organism. हमें ये ध्यान रखना, काफ़ी आसानी से हम इस क्वेश्चन को गलत कर सकते हैं अगर हम एक चीज़ को ध्यान में ना रखें, स्मॉलेस्ट फ्री लिविंग। ठीक है, आपको बता दें माइकोप्लाज्मा को बोला जाता है कि स्मॉलेस्ट माइक्रो ऑर्गेनिज्म बोला जाता है, स्मॉलेस्ट माइक्रो ऑर्गेनिज्म बोला जाता है माइकोप्लाज्मा को। हमें ये ध्यान में रखना है, अगर लिखा होगा स्मॉलेस्ट माइक्रो ऑर्गेनिज्म तभी हम माइकोप्लाज्मा को टिक करेंगे, अदरवाइज ये अपना Bacteria है, ये अपना Bacteria है। Smallest free living organism is bacteria. और Bacteria और माइकोप्लाज्मा में डिफरेंस क्या है कि माइकोप्लाज्मा में सेल वॉल नहीं होता है, ठीक है, माइकोप्लाज्मा में ये सेल वॉल नहीं होता है, इनमें एक से एक रिजिड कवरिंग होती है माइकोप्लाज्मा में और उसके अंदर जो है राइबोसोम है, साइटोप्लाज्म है और जेनेटिक मटेरियल सभी चीज़ें पड़ी हुई रहती हैं, लेकिन सेल वॉल नहीं होता है। और माइकोप्लाज्मा जो है ये Bacteria से छोटा होता है और माइकोप्लाज्मा को पी पी एल ओ भी बोला जाता है। पी पी एल ओ का फुल फॉर्म है pleural pneumonia like organism, pleural pneumonia like organism. और पी पी एल ओ ही हमारे ह्यूमंस के लंग्स में जो ये निमोनिया होता है, इन्फेक्शन होता है, ये यही माइकोप्लाज्मा ही कॉज करता है और ढेर सारे टाइप के ये डिजीज़ कॉज करता है, जैसे कि ब्रिंजल में एक डिजीज़ होता है, it is just because of mycoplasma. और हमने बताया कि हमारे लंग्स में जो ये निमोनिया होता है ये इस माइकोप्लाज्मा की वजह से ही होता है। तो माइकोप्लाज्मा क्या स्मॉलेस्ट माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, Bacteria से छोटा है और bacteria smallest free living organism है। ये हमें बिल्कुल ध्यान में रखना है, हम बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होंगे इन सब वर्ड्स के बीच में। Okay, smallest micro organism is mycoplasma, mycoplasma को पी पी एल ओ भी बोला जाता है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे। प्लाज्मिड्स आर, प्लाज्मिड्स क्या है? अभी मैंने आपको पहले बताया कि प्लाज्मिड्स भी एक जेनेटिक मटेरियल है Bacteria में और ये एक फ्री फॉर्म में ऐसे ही पड़ा रहता है। Bacteria जब चाहेगा तब उसका यूज करेगा और प्लाज्मिड के हट जाने से Bacteria को कोई हार्म नहीं होता है। हमने बताया कि प्लाज्मिड जो है वो एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल जेनेटिक मटेरियल है। हमने देखा बीच में Bacteria के बीच में ऐसे ऐसे जो जेनेटिक मटेरियल था ऐसे सर्कुलर फॉर्म में वो तो था ही, लेकिन अलग से भी तो प्लाज्मिड था, तो वो एक एक्स्ट्रा पार्ट है, एक्स्ट्रा जेनेटिक मटेरियल का पार्ट है। तो plasmids are extra chromosomal genetic material, extra chromosomal genetic material, B यहाँ पे करेक्ट है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे।
In bacteria the respiratory enzymes are located on. Bacteria में रेस्पिरेटरी एंजाइम्स कहाँ पर होते हैं? अभी हमने बताया कि जो यूकैरियोटिक होते हैं उनमें रेस्पिरेशन के लिए उनके सेल ऑर्गेनेल जो कि माइटोकॉन्ड्रिया है वो हेल्प करता है रेस्पिरेशन में। और हमने बताया कि जो ये यूनिसेलुलर जो Bacteria है इसमें मीजोसोम जो होता है वो उनके वन मिनट, हाँ, वो उनके रेस्पिरेशन में हेल्प करता है। मीजोसोम में कुछ ऐसे एंजाइम्स होते हैं जो कि Bacteria को रेस्पिरेशन के लिए ज़रूरत पड़ता है, तो Bacteria इस मीजोसोम से उन एंजाइम्स को लेता है। तो respiratory enzymes are located on mesosomes. ये हमें ध्यान में रखना है कि Bacteria में मीजोसोम रेस्पिरेशन में हेल्प करता है और Bacteria इस मीजोसोम की जो तुलना है वो माइटोकॉन्ड्रिया से की जाती है क्योंकि काम दोनों का सेम है। Okay, question number seven, peptidoglycan is present in. Peptidoglycan किस में पाया जाता है? हम जानते हैं कि जो you bacteria है उसका सेल वॉल काफ़ी रिजिड होता है, काफ़ी मोटा होता है, सख्त होता है और you bacteria का जो सेल वॉल होता है वो पेप्टाइडोग्लाइकन का बना होता है, उसमें लिपोप्रोटीन होते हैं, प्रोटीन होते हैं और ढेर सारी चीज़ें मिल करके Bacteria के सेल वॉल को रिजिड बनाती हैं। तो यहाँ पर अपना जो cell wall of many bacteria, archaebacteria का नहीं, you bacteria का सेल वॉल जो है हम लिख देते हैं, you bacteria का जो सेल वॉल है वो पेप्टाइडोग्लाइकन का बना होता है और पेप्टाइडोग्लाइकन जो है वो उसके सेल वॉल को काफ़ी रिजिडनेस प्रोवाइड करता है। अब हम चलते हैं चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर एट पे। अच्छा, यहाँ पे पहला लिखा है कि सेल वॉल ऑफ माइकोप्लाज्मा। बिल्कुल नहीं, हमने तो बताया कि माइकोप्लाज्मा में तो सेल वॉल होता ही नहीं है, उनमें एक रिजिड ऐसी कवरिंग होती है, उसी के अंदर सारे चीज़ें होती हैं। ठीक, तो अब हम क्वेश्चन अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Question number eight, bacteria having a tuft of flagella at one end are called. ऐसा Bacteria जिसके एक छोर पर एक फ्लैजला का गुच्छा पाया जाए, ढेर सारे फ्लैजला उसके एक गुच्छे में, आ, उसके एक एंड पे पाए जाए, तो उस Bacteria को क्या बोला जाएगा? ठीक, तो ऑप्शन जो ए है वहाँ पे लिखा है मोनोट्राइकस। मोनोट्राइकस मतलब क्या होता है? मोनो मतलब सिंगल। ऐसा Bacteria जिसके एक छोर पर, किसी भी एक छोर पर बस एक फ्लैजला हो तो मोनोट्राइकस होगा। बना देते हैं यहाँ पे Bacteria ऐसे हो गया, ठीक, ये एक फ्लैजला हो गया मोनोट्राइकस, बस सिंगल एक फ्लैजला हो। एम्फीट्राइकस मतलब क्या? एम्फीट्राइकस मतलब कि Bacteria के जब दोनों छोर पर ऐसे फ्लैजला हो, ठीक, दोनों छोर पर एक एक फ्लैजला हो, ठीक, वो हो गया आपका एम्फीट्राइकस। लोफोट्राइकस की बात करें तो लोफोट्राइकस अपना ये हो गया tuft of flagella at one end, okay.
ऐसे Bacteria हो गया और ये उसके इस वाले एंड पे ऐसे ढेर सारे फ्लैजला हो गए, टफ्ट ऑफ फ्लैजला। पेरीट्राइकस की अगर हम बात करें तो पेरी मतलब चारों साइड, पेरीफेरी पे उसके चारों साइड ऐसे फ्लैजला हो, चारों साइड फ्लैजला हो, दैट इज our peritrichous. ठीक, हमें समझ में आ गया कि मोनोट्राइकस मतलब जब एक एंड पर एक फ्लैजला हो, किसी भी एक एंड पर एक फ्लैजला हो, दैट इज मोनोट्राइकस। एम्फीट्राइकस मतलब दोनों एंड पर सिंगल फ्लैजला पाए जाएं, एम्फीट्राइकस। लोफोट्राइकस किसी भी एक एंड पर ढेर सारे फ्लैजला पाए जाएं तो अपना, अ, एम्फीट्राइकस हो, लोफोट्राइकस हो गया। पेरीट्राइकस मतलब पेरीफेरी पर ऐसे चारों साइड उसके सेल पे फ्लैजला पाए जाए तो अपना पेरीट्राइकस हो गया। तो यहाँ पर जो अपना आंसर है वो है लोफोट्राइकस। ठीक, और टफ्ट ऑफ फ्लैजला मतलब लोफोट्राइकस अपना आंसर हो गया। अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर नाइन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन, हाँ, question number nine, bacteria which have comma shaped are classified under. अभी मैंने इसके पहले आपको बताया था कि कॉमा शेप्ड Bacteria को क्या बोला गया है। ठीक, तो कॉमा, कॉमा शेप मतलब विब्रियो, कॉमा शेप मैंने आपको पहले ही बताया, कॉमा शेप मतलब विब्रियो, विब्रियो को कॉमा शेप बोलते हैं। कॉकस मतलब गोले वाले हो गए, बेसिलस मतलब रॉड शेप्ड हो गए, स्पाइरल मतलब कि वो स्पाइरली फॉर्म में घुमावदार टेढ़े मेढ़े फॉर्म में हो गए। ठीक, यहाँ से अपना ये क्लियर हो गया। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे। Question number ten, which is absent in archaebacteria. Archaebacteria में क्या एब्सेंट होता है? अभी मैंने बताया कि जो you bacteria होता है उसका सेल वॉल काफ़ी रिजिड होता है और वो, आ, पेप्टाइडोग्लाइकन का बना होता है, उसमें फॉस्फोलिपिड होते हैं, प्रोटीन्स होते हैं, इन सारी चीज़ें मिलकर के उसके सेल वॉल को रिजिडनेस प्रोवाइड करती हैं। यही आर्की Bacteria में नहीं होता है। आर्की Bacteria में पेप्टाइडोग्लाइकन नहीं होता है। आर्की Bacteria का जो सेल है वो, आ, पेप्टाइडोग्लाइकन का नहीं बना होता। पॉलीसेक्राइड्स होंगे, लिपिड्स होंगे, प्रोटीन्स होंगे, but they will not contain peptidoglycan. Okay, ये हमें ध्यान में रखना है। इसके बारे में मैंने आपको पहले ही बताया। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पे। जो क्वेश्चन नंबर इलेवन है इसका आंसर आप सबको करना है, इसका आंसर आप सब खुद ही बताएंगे। तो कमेंट बॉक्स में आप, अ, इसका आंसर कीजिए, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए, सोचिए, समझिए, तब इसका आंसर कीजिए। I will wait for this. Like कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। आपको इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना होगा, क्योंकि जो वीडियोस मैं दे रही हूँ अगर आप लोग को अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है सारा कंटेंट, तो आप इस चैनल को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और जो क्वेश्चंस हैं वो काफ़ी अच्छे तरीके से बनाए गए हैं और काफ़ी एग्जाम जो है अपना उसे ध्यान में रख कर के बनाया गया है, तो आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ से फ़ायदा होगा, काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट होंगे। और लास्ट वीडियो में मैंने एक क्वेश्चन दिया था, कि मैं आ, आप सबको उस वीडियो का आंसर जो उस क्वेश्चन का आंसर आप सबको करना है। क्वेश्चन कहाँ गया? One minute. Yes, which of the following process is absent in viruses. मैंने आपसे कहा था कि इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में करेंगे। तो क्वेश्चन है which of the following process is absent in viruses. Viruses में कौन सा प्रोसेस एब्सेंट होता है? वायरसेस में मैंने बताया था कि ये प्रोटीन सिंथेसिस जो है, प्रोटीन सिंथेसिस जो है ये वायरसेस में नहीं पाया जाएगा। क्यों? क्योंकि इनमें जब खुद प्रोटीन सिंथेसिस होता है तो ये दूसरे पर अटैक क्यों करते, दूसरे के मेटाबॉलिक प्रोसेस को क्यों अपने लिए यूज करते हैं। इनमें रेप्लिकेशन होता है, ये करेक्ट है इनके बारे में। इनमें म्यूटेशन होता है, ये करेक्ट है। म्यूटेशन मतलब सडन चेंज इन जीन, ये तो इनमें होता है। और एनर्जी लिबरेशन मतलब जब Bacteria किसी वायरस जो है किसी Bacteria के अंदर इन्फेक्ट कर रहा है, अपनी ढेर सारी मल्टीपल कॉपीज़ बना रहा है और उसके वॉल को रप्चर करके जब वो बाहर आता है तो उस टाइम पे एनर्जी का फॉर्मेशन होता है, एनर्जी लिबरेट होती है, तो ये भी पाया जाता है। लेकिन इनमें प्रोटीन सिंथेसिस नहीं पाया जाता है, ये हमें ध्यान में देना है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन है वो ए करेक्ट है। ओके, तो thank you so much. Like, share and subscribe the video if you like this.